Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपकी सेकंड ईमेल आपके पास आ चुकी है फ़ाइल लॉक की, तो उसके बाद आपको appointment book करनी होती है सैफ के अंदर। तो वो appointment कैसे आप बुक कर सकते हैं अपने फ़ोन, लैपटॉप या कंप्यूटर से, तो उसी पर ही मैंने वीडियो बनाई है। उसके लिए आपके पास आईडी और पासवर्ड होना चाहिए। जब आपने अपनी फ़ाइल लॉक करवाई थी उस टाइम जो आपको आईडी और पासवर्ड मिलता है उसी का यूज़ करके आप अपनी appointment book करवा सकते हैं या कर सकते हैं खुद से। तो वो कैसे करनी है, तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स वीडियो को। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे और आपके लिए यूज़फुल हो तो प्लीज़ आप इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे मैं जो भी पुर्तगाल से इमिग्रेशन से रिलेटेड न्यू न्यू वीडियोस डालती रहती हूँ वो आप तक पहुँचती रहे। और आपके लाइक और सब्सक्राइबर से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और मैं न्यू न्यू अपने एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर पाती हूँ। तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स वीडियो को। सबसे पहले फ्रेंड्स हम गूगल को ओपन करेंगे, उसमें हम टाइप करेंगे sapa dot sef dot P T. इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी, आप वहां जाकर भी देख सकते हैं। उसके बाद सबसे ऊपर राइट साइड में ऑप्शन दिया हुआ है अथेंटिकार का, उस पर आपको क्लिक करना होता है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे आपके पास ईमेल पासवर्ड का ऑप्शन आएगा, वो फिल करके I am a not a robot पर क्लिक करके आपको अथेंटिकार करना होता है। अथेंटिकार जैसे ही आप करेंगे आपके पास ऊपर देख सकते हैं आप अजंता मेंतुश का एक ऑप्शन दिया हुआ है, उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास कुछ ऐसे ऑप्शन आएगा, तो उसमें आपने I am a not robot पर सबसे पहले क्लिक करना है। उसके बाद आपके पास कुछ कैप्चाज आएंगे तो उसको आपने क्लियर कर देना है, वेरीफाई कर देना है। तो उसके बाद आपने ये जो ग्रीन कलर का बिग एरो दिया हुआ है इस पर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके पास ये एम आई ए नंबर या फिर आपसे सोशल नंबर या फिर फिस्कल नंबर भी ये मांग सकता है, रैंडम नंबर ये मांगेगा। जैसे इसमें फोर फाइव और टू मांगा हुआ है कि एम आई नंबर का फोर फाइव और टू नंबर क्या है वो आपने इसको प्रोवाइड करना है और वैलिदार पर क्लिक करना होता है। उसके बाद आपने यहाँ जो आर्टिकल नंबर है वो एज it is रहेगा। उसके बाद पोस्तो दी अदंतमेंतु की आपने किस सैफ में appointment book करनी है वो सैफ आप इसमें से सर्च कर सकते हैं। जिस भी सैफ में आप appointment लेना चाहते हैं वो सैफ आप इसमें सिलेक्ट करके उसके बाद आपको डेट चूज़ करनी होती है और जिस भी टाइमिंग आप सूटेबल लगे वो टाइम चूज़ करके और डेट चूज़ करके आपको आगे जाना है। उसके बाद आपके पास जैसे आप टाइमिंग और डेट चूज़ करेंगे तो आपके पास ये येलो कलर का मैसेज आएगा और जो सबसे ऊपर वाला जो दो ऑप्शन में सबसे ऊपर वाला ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन है, उस पर आपने क्लिक करना है। वो मैसेज आपके पास रिसीव होता है तो ये मैसेज आपको रीड करना होता है। जैसे ही आप इस मैसेज को आप ओपन करेंगे तो आपके पास इसमें प्रोसेसिंग नंबर, आपकी, आपने अपॉइंटमेंट कहाँ की ली है, क्या टाइमिंग है, ये सारा जो डिटेल है इसमें आप देख सकते हैं। इस तरह से आपकी जो बुक अपॉइंटमेंट है वो बुक हो जाती है। तो इस तरह से आप खुद से अपनी अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं किसी भी सैफ के अंदर। इसे बुक करना बहुत आसान है। I hope friends आपको ये वीडियो समझ आ गई होगी। I hope friends मेरी ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल रही होगी। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरी जो भी मैं इमिग्रेशन से रिलेटेड वीडियोस डालती रहती हूँ वो आप तक पहुँचती रहे। और आपका एक लाइक और सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है। तो मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो।